जैसा कि आप सभी पीएफ मेंबर्स को पता ही होगा कि अभी कुछ दिन पहले ईपीएफओ ने ईपीएफओ का जो यूएन मेंबर का पोर्टल है वहां पर एक नया ऑप्शन दिया है, एक नया फीचर रोल आउट किया है। उसके माध्यम से अगर आपके पीएफ अकाउंट में कोई भी डिटेल गलत अपडेट हो गई है, गलत मेंशन हो गई है, तो आप रिक्वेस्ट सबमिट कर सकते हो। पहले ईपीएफओ का जो यूएन मेंबर का पोर्टल था, जब उसको लॉगिन करते थे, मैनेज के ऑप्शन पर जब क्लिक करते थे तो यहां पर आपको बेसिक डिटेल्स का ऑप्शन देखने को मिलता था और इस पर क्लिक करके ओनली आप अगर आपके पीएफ अकाउंट में खुद का नाम गलत अपडेट हो गया है तो उसको ठीक करने की रिक्वेस्ट सबमिट कर सकते थे। आपके पीएफ अकाउंट में आपकी डेट ऑफ बर्थ गलत अपडेट हो गई है या फिर जेंडर गलत अपडेट हो गया है तो उसको करेक्ट करने की रिक्वेस्ट आप सबमिट कर सकते थे। बट अब ईपीएफओ ने नया फीचर रोल आउट कर दिया है जिसका नाम है ज्वाइंट डिक्लेरेशन। आप बेसिक डिटेल्स का जो ऑप्शन था उसकी जगह आपको देखने को मिलेगा ज्वाइंट डिक्लेरेशन। और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि ये जो नया फीचर रोल आउट किया है, नया ऑप्शन जो ईपीएफओ ने दिया है, इस फीचर के तहत इस ऑप्शन को सेलेक्ट करके आप क्या-क्या डिटेल करेक्ट यानी कि ठीक करने की रिक्वेस्ट आप सबमिट कर सकते हो। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़े उससे पहले हर बार की तरह Namaskar doston, मेरा नाम है pradeep, आप देख रहे हैं technology up. वीडियो में आगे बढ़े उससे पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए, आप लाइक करना बा-, बाद में भूल जाते हो और इस तरह की हेल्पफुल नॉलेज बेस्ड वीडियो आगे पढ़ना चाहते हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए अब मैं आपको लेकर चलता हूं ईपीएफओ के यूएन मेंबर पोर्टल पर और आपको कंप्लीट जानकारी दे देता हूं कि इस नए फीचर के तहत आप क्या-क्या करेक्ट करने की, क्या-क्या करेक्शन करने की रिक्वेस्ट आप सबमिट कर सकते हो। तो यहाँ पर मैं आ गया हूं अपने कंप्यूटर की स्क्रीन पर और यहाँ पर मैं ईपीएफओ का जो यूएन मेंबर का पोर्टल है इसको मैंने ओपन कर लिया है। अब यहाँ पर पूरी डिटेल मेंशन करके मैं फटाफट से लॉगिन कर लेता हूं। यहाँ पर देख सकते हो सक्सेसफुली साइन इन लॉगिन हो गया है। लॉगिन करते तो यहाँ पर एक अलर्ट देखने को मिलता है, इसको कर देते हैं लेटर। अब यहाँ पर मैं आपको जो है कंप्लीट जानकारी दे देता हूँ। तो मैनेज के ऑप्शन पर क्लिक करते हैं और यहाँ पर आपको ऑप्शन देखने को मिल जाएगा ज्वाइंट डिक्लेरेशन का, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे इस पर क्लिक करेंगे उसके बाद यहाँ पर देखिए सेलेक्ट मेंबर आईडी और यहाँ पर आपको अपनी पीएफ मेंबर आईडी सेलेक्ट करनी रहती है। उसके बाद गेट डिटेल्स का ऑप्शन है, इस पर आपको क्लिक करना रहता है। अब यहाँ पर अगर आपकी एक से ज्यादा पीएफ मेंबर आईडी है तो यहाँ पर जितनी भी पीएफ मेंबर आईडी रहेगी, जितनी भी आपकी सर्विस रहेगी वो यहाँ पर दिखा देगा। अब कौन से पीएफ मेंबर आईडी में आप करेक्शन करवाना चाहते हो, जैसे कि ये पीएफ मेंबर आईडी है, इसमें डेट ऑफ एग्जिट या फिर डेट ऑफ ज्वाइनिंग आपकी गलत अपडेट हो गई है, या फिर इसमें डेट ऑफ एग्जिट रीजन गलत अपडेट हो गया है, या फिर इसमें कौन सी में, और कैसे आप पता कर सकते हो। यहाँ पर देखिए व्यू का ऑप्शन, इस पर क्लिक करके सर्विस हिस्ट्री का जो ऑप्शन है इस पर जब क्लिक करेंगे यहाँ से आप पता कर सकते हो कि आपकी कितनी पीएफ मेंबर आईडी है, कितनी पीएफ की सर्विस है और कौन सी पीएफ मेंबर आईडी में आपकी डेट ऑफ ज्वाइनिंग या फिर डेट ऑफ एग्जिट गलत अपडेट हो गई है। ठीक है, तो यहां पर आपको पता चल जाएगा। अब यहां पर देखिए मैं एक चीज और आपको बता देता हूं, अगर आपको नहीं पता तो, कि जब भी आप कंपनी बदलते हैं तो आपकी नई पीएफ मेंबर आईडी जनरेट हो जाती है। यूएन नंबर जो 12 डिजिट का रहता है वो तो एक ही रहता है, बट जब जब आप कंपनी चेंज करेंगे तो आपकी नई पीएफ मेंबर आईडी क्रिएट हो जाएगी, यानी कि नया पीएफ अकाउंट क्रिएट हो जाएगा। और मैं आपको एक बात और बता देता हूं कि जब भी आप नई कंपनी ज्वाइन करें तो पुरानी जो पीएफ मेंबर आईडी रहती है उसका पैसा करंट में जरूर ट्रांसफर कर लीजिएगा। ये बात मैं अपनी हर वीडियो में लगभग पीएफ की वीडियो में मैं आप सभी से कहता हूँ। और यहाँ पर जो लास्ट में आपकी जो पीएफ मेंबर आईडी रहती है वो आपकी करंट पीएफ मेंबर आईडी रहती है और आप जो है डेट वाइज भी पता कर सकते हो। इनमें देखिए 16, 18, 19, 20 और इसमें 21, तो इस तरह से आप पता कर सकते हो कौन सी आपकी करंट पीएफ मेंबर आईडी है। चलिए अब मैनेज के ऑप्शन पर क्लिक करते हैं, ज्वाइंट डिक्लेरेशन का ऑप्शन मैं सेलेक्ट कर लेता हूं और यहाँ पर जैसे कि मेरे को इस पीएफ मेंबर आईडी में अपनी date of joining, date of exit जो भी है करेक्शन मेरे को करवाना है वो मैंने सेलेक्ट किया। उसके बाद गेट डिटेल्स के ऑप्शन पर मैं क्लिक करता हूं। अब यहां पर देखेंगे कि ईपीएफओ ने क्या-क्या मतलब डिटेल्स को करेक्ट करने का ऑप्शन दे दिया है। अब नीचे की तरफ आते हैं तो यहां पर देखें सबसे पहले तो अगर आपका आधार कार्ड नंबर लिंक है तो उसको आप चेंज नहीं कर सकते। तो भाई ईपीएफओ ने पहले भी आधार कार्ड नंबर को चेंज करने को लेकर, बदलने को लेकर, अपडेट करने को लेकर कोई भी फैसिलिटी ऑनलाइन नहीं दे रखी थी। और अभी भी अगर आपका आधार कार्ड गलत अपडेट है या फिर किसी और का अपडेट हो गया है, आप चेंज करना चाहते हो, बदलना चाहते हो, तो उसको आप ऑनलाइन चेंज करने की रिक्वेस्ट आप सबमिट नहीं कर सकते। इसके लिए आपको ऑफलाइन फॉर्म भरना पड़ेगा, कंपनी की हेल्प लेनी पड़ेगी। अब यहां पर जो आपकी डिटेल अपडेट होगी ना वो आपके आधार कार्ड के बेस पर होगी। यहां पर दे रखा है कि जो भी आप चेंज कर रहे हो, जो भी आप अपडेट कर रहे हो, वो जैसे कि नाम हो गया, डेट ऑफ बर्थ हो गया, जेंडर हो गया, वो आपके आधार कार्ड के हिसाब से होनी चाहिए। और यहाँ पर देखिए एक चीज और बता रखा है कि अगर आप नेशनलिटी चेंज करना चाहते हो या फिर आप मैरिटल स्टेटस अगर आप चेंज करना चाहते हो तो उसके लिए किसी भी तरीके का कोई भी डॉक्यूमेंट नहीं देना। अब आधार कार्ड को आप चेंज नहीं कर सकते। इसके अलावा अगर आपके पीएफ अकाउंट में आपका नाम गलत अपडेट हो गया है तो उसको यहाँ पर क्लिक करके पेंसिल का जो ये आइकन है इस पर क्लिक करके आप यहाँ पर जो भी नाम आप अपडेट करना चाहते हो वो यहाँ पर आप मेंशन कर सकते हो। तो आप अपना नाम ठीक करने की रिक्वेस्ट आप सबमिट कर सकते हो। डेट ऑफ बर्थ गलत अपडेट हो गई है तो उसको भी ठीक करने की रिक्वेस्ट आप सबमिट कर सकते हो। इसके साथ साथ जेंडर गलत अपडेट हो गया तो उसको भी ठीक करने की रिक्वेस्ट आप सबमिट कर सकते हो ऑनलाइन। अगर पिताजी का नाम, माता का नाम गलत अपडेट हो गया तो उसको भी ठीक करने की रिक्वेस्ट आप सबमिट कर सकते हो। सिंपल ये जो पेंसिल का आइकन है इस पर आप क्लिक करना है और जो भी यहाँ पर नाम, पिताजी का नाम जो भी है वो आप रखना चाहते हो वो मेंशन कीजिए और रिक्वेस्ट आपको सबमिट कर देना है। कुछ डॉक्यूमेंट्स आपको लगाने रहते हैं। इसके ऊपर मैंने एक सेपरेट डेडिकेटेड वीडियो बनाई थी कि फादर नेम करेक्शन कैसे करते हैं। अगर आपके पीएफ अकाउंट में गलत अपडेट हो गया तो वो वीडियो देख लेना और रिक्वेस्ट आप सबमिट कर सकते हो। उस वीडियो का जो लिंक है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने दे दिया है। इसके साथ साथ अगर रिलेशनशिप आपका गलत अपडेट हो गया तो उसको भी ठीक करने की रिक्वेस्ट सबमिट कर सकते हो। मैरिटल स्टेटस अगर गलत अपडेट हो गया तो उसको भी ठीक करने की रिक्वेस्ट सबमिट कर सकते हो। नेशनलिटी भी ठीक करने की रिक्वेस्ट सबमिट कर सकते हो। ये तो होगी आपकी बेसिक डिटेल, जो आपका नाम, date of birth, father name रहता है वो, यानी कि बेसिक डिटेल में आधार कार्ड को छोड़कर सारी डिटेल आप करेक्ट करने की अगर गलत अपडेट हो गई है वो आप ठीक करने की रिक्वेस्ट सबमिट कर सकते हो। अब बात करते हैं सर्विस डिटेल में। अब सर्विस डिटेल में भी देखिए यहाँ पर ईपीएफओ ने सारे ऑप्शन दे दिए हैं।
अगर आपकी डेट ऑफ ज्वाइनिंग गलत अपडेट हो गई है तो उसको भी यहाँ से क्लिक करके आप उसको भी ठीक करने की रिक्वेस्ट सबमिट कर सकते हो। डेट ऑफ लिविंग गलत अपडेट हो गई है आपके पीएफ अकाउंट में, और reason date of exit reason अगर गलत अपडेट हो गया है आपके पीएफ अकाउंट में तो उसको भी यहाँ पर एडिट करके करेक्शन की रिक्वेस्ट सबमिट कर सकते हो। जैसे यहाँ पर एडिट का ऑप्शन इस पर क्लिक किया, उसके बाद यहाँ पर देखिए अगर आपका रिटायरमेंट हो गया है या फिर सुपरनेशन हो गया है या फिर अन्नो हो गया है और आप करना चाहते हो सेशन सोर्स सर्विस करना चाहते हो या फिर जो भी आप source service any other reason करना चाहते हो या फिर जो भी एम्प्लॉय इल हेल्थ का इश्यू था, मतलब अगर आपका एग्जिट रीजन भी गलत अपडेट हो गया है ना तो उसको भी यहाँ से आप ठीक करने की रिक्वेस्ट आप सबमिट कर सकते हो। इसके साथ साथ अगर आपके ईपीएस अकाउंट में उसमें डेट ऑफ ज्वाइनिंग गलत अपडेट हो गई है, ईपीएस अकाउंट में डेट ऑफ रीजन गलत अपडेट हो गया है या डेट ऑफ एग्जिट रीजन गलत अपडेट हो गया, तो उसको भी आप यहाँ पर ये जो पेंसिल का आइकन है इस पर क्लिक करके आप ठीक करने की रिक्वेस्ट आप सबमिट कर सकते हो। तो कहने का मतलब यहाँ ये है कि ईपीएफओ ने पहले जो ज्वाइंट डिक्लेरेशन का जो फॉर्म हम भरते थे ऑफलाइन, उसमें हम सारी डिटेल हम करेक्ट करने की रिक्वेस्ट सबमिट कर सकते थे, तो सारी की सारी डिटेल यहाँ पर भी अब ईपीएफओ ने ऑनलाइन प्रोवाइड कर दी है। अब आप खुद का नाम से लेकर और एग्जिट रीजन ईपीएस का आप करेक्ट करने की रिक्वेस्ट आप सबमिट कर सकते हो। तो ये है, यहाँ पर मैंने आपको बता दिया, इसके बारे में कंप्लीट जानकारी दे दी। I hope जानकारी पसंद आई होगी। अब रिक्वेस्ट आप सिंपल सा फंडा है, जो भी अगर आपके पीएफ अकाउंट में ओनली आपका डेट ऑफ एग्जिट रीजन गलत अपडेट हो गया तो यहाँ पर पेंसिल के आइकन पर क्लिक कीजिए और यहाँ पर जो भी एग्जिट रीजन आप अपने हिसाब से जो रखना चाहते हैं, जैसे कि भाई आपने गलत अपडेट कर दिया, रिटायरमेंट आपने सेलेक्ट कर लिया था, उसकी जगह आप सेशन सोर्स सर्विस ये रखना चाहते हो, ये सेलेक्ट कर लीजिए। और उसके बाद यहाँ पर छोटा सा बॉक्स है, कंसेंट देना रहता है, प्रोसीड का ऑप्शन इस पर क्लिक करके रिक्वेस्ट आप सबमिट कर सकते हो। तो आज की वीडियो में यही जानकारी आप सभी के साथ शेयर करनी थी कि ईपीएफओ ने जो नया फीचर रोल आउट किया है, ज्वाइंट डिक्लेरेशन का जो नया ऑप्शन दिया है, इसके तहत आप क्या-क्या डिटेल करेक्ट करने की रिक्वेस्ट आप सबमिट कर सकते हो। ऑलमोस्ट सभी रिक्वेस्ट सबमिट कर सकते हो आधार कार्ड को छोड़कर। I hope जानकारी पसंद आई होगी। मन में कुछ डाउट रह गया है, इसके बावजूद भी कुछ पूछना चाहते हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। पूरी पूरी कोशिश रहेगी आपको जो भी कमेंट है उसका आंसर देने की। और इस तरह की हेल्पफुल नॉलेज वीडियो आगे पाना चाहते हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए दूसरे पीएफ मेंबर्स के साथ। और हमने टेलीग्राम पर भी चैनल बना लिया है, अगर आप सबसे पहले लेटेस्ट अपडेट पाना चाहते हैं तो टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कीजिए, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। आज की वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं, मिलते जल्द एक और नई जानकारी के साथ। अपना ख्याल रखिएगा, बाय बाय, टेक केयर।